हेलो एवरीवन, मेरा नाम है आज़ाद और आप देख रहे हैं Indian Diaries. If you want to watch this video in English you have to go to my another channel where I make videos in English. The link of that channel is given in the description box below. तो आज के इस हमारे video का टॉपिक है कि मैं आ, कैसे Cover Letter रेडी करें दिक्रुतो फ्लूसी जो इटली का नया जॉब निकला हुआ है उसमें उसके लिए हम कैसे Cover Letter अपना रेडी करें और कैसे हम अप्लाई करें अपने जॉब्स के लिए। तो मैं आपको बता दूं कि इसके ऊपर मैंने तीन चार video बनाया हुआ है कि कैसे आप सीवी को रेडी करें, कैसे आप आ, मतलब जॉब फाइंड आउट करें। इसके अलावा मैं ये भी बताया हूँ कि इटली का ये जो सीजनल वीज़ा है ये क्या है, इस सब के बारे में मैं ऑलरेडी video बना चुका हूँ। अगर आप वो नहीं देखे हैं तो आप यहाँ से आकर देख सकते हैं, जैसा कि ये video है और आपका ये video और ये video है, देख सकते हैं। इसी का एक और पार्ट है कि आप कैसे अपना Cover Letter को रेडी कीजिएगा और कहाँ से आप फ्री में Cover Letter को डाउनलोड कीजिएगा और उसको एडिट करके आप यूज़ कर सकते हैं, उसके बारे में आज का हमारा video है। इसके साथ साथ मैं ये भी बताऊंगा कि आप जब मेल लिखिएगा, मतलब कंपनी को जब ईमेल कीजिएगा अपना सीवी और Cover Letter, तो कैसे होना चाहिए, कैसे उसको आप प्रॉपर तरीके से भेजिएगा ताकि आपका सीवी और Cover Letter एक अलग पहचान बनाए और आपको जल्द से जल्द जॉब मिलने में आप आसानी हो जाए। तो बस यही सब मैं आज के इस video में दिखाऊंगा। इसके अलावा मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे आप अपने Cover Letter को भी इटालियन फॉर्मेट में रेडी करके उसको भी अटैच करके आप सेंड कर सकते हैं एम्प्लॉयर को, तो आपका सामने क्या एक ऐसा इंप्रेशन गिरेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा आज के इस video में। तो बस बने रहिए हमारे इस video के साथ। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर दूं कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगर ये video आपको पसंद आता है तो अपने फैमिली में और फ्रेंड में इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब आप हमसे फेसबुक, लिंक्डइन और ट्विटर में भी जुड़ सकते हैं, खास करके इंस्टाग्राम में, जहां पर हम रेगुलर बेसिस में वीडियोस बनाते हैं और वहां पर जॉब भी पब्लिश करते हैं। तो आप उन जॉब को क्लिक करके आप अपने लिए जॉब फाइंड आउट कर सकते हैं और अप्लाई भी कर सकते हैं। तो चलिए बिना कोई देर किए हुए चलते हैं और मैं आपको लेके चलता हूँ उस वेबसाइट पर जिसके बारे में मैंने पहले भी आपको बताया हुआ है। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आप इस वेबसाइट पर आ जाइएगा। यहाँ पर थोड़ी सी मैंने डिक्लेयर किया हुआ, मतलब बताया हुआ कि क्या चीज़ ये है, ये जॉब किस चीज़ का है, मतलब दिक्रुतो फ्लूसी है क्या, इसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेन किया हुआ है बस। उसके बाद आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और नीचे आइएगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जस्ट इस video के नीचे आप देख सकते हैं कि आपको लिखा हुआ email body part in English language. और इसके साथ साथ आप यहाँ भी देख सकते हैं कि email body part in Italian language. इसका काम कब होगा मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। पहले मैं आपको बता दूं कि कैसे आप अपना Cover Letter को रेडी कीजिएगा। स्क्रॉल डाउन करके आप थोड़ा नीचे आइएगा और आने के बाद ये video के नीचे आप देखिएगा कि यहाँ पर एक लास्ट में आपको एक मिलेगा कि इटाली जॉब इंग्लिश स्पीकिंग और seasonal work visa cover letter easy download in English language. ये जो लिखा हुआ है इसको आप यहाँ पर आप आने के बाद ये जो नीचे देख रहे हैं आप क्लिक here, यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये पेज खुलेगा।
और यहाँ पर आपको मिलेगा और सी मतलब Cover Letter आपको रेडी, ये Cover Letter पूरा रेडी किया हुआ है, इसमें आपको कुछ चेंजेस करना है, उसके बाद ये Cover Letter आपका मतलब रेडी हो जाएगा और आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप नहीं जानते हैं कि सीवी को कैसे करना चाहिए और कहाँ से डाउनलोड करेंगे तो उसके लिए मैंने अलग सा वीडियो बना चुका हूँ, वो आप जाकर वहाँ पर देख लें तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप सीवी और रिज्यूम को रेडी कीजिएगा इटालियन फॉर्मेट में और इटली के सीजनल वर्क वीज़ा के लिए कैसे अप्लाई कीजिएगा। तो बेसिकली इसको ये जो फॉर्मेट है मैं आप लोगों के लिए ही बनाया हूँ और इसको डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पर राइट हैंड साइड में देखिए, ये जो आप डाउनलोड लिखा हुआ है, यहाँ पर जब आप क्लिक कीजिएगा तो ये डाउनलोड जो लिखा हुआ है तो ये आपका डाउनलोड हो जाएगा आपके सिस्टम में। उसके बाद फिर जब डाउनलोड हो जाएगा तो ये आपके सिस्टम में कुछ इस तरीके से खुलेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं ये आपके सिस्टम में कुछ इस तरीके से खुलेगा। इसको कुछ करना नहीं है, सिर्फ यहाँ पर जो लिखा हुआ एनेबल एडिटिंग, इसको जब आप क्लिक कीजिएगा तो इसके बाद आप इस सीवी को आप एडिट कर सकते हैं, मतलब इस Cover Letter को आप एडिट कर सकते हैं, नॉट सीवी Cover Letter. यहाँ पर कुछ करना नहीं है, जहाँ पर आपका योर नेम लिया हुआ लिखा हुआ है यहाँ पर आपको अपना फुल नेम लिखना है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर जो एड्रेस लिखा हुआ है यहाँ पर हटा के इसको आपका अपना एड्रेस लिखना है, आपको अपना शहर लिखना है, स्टेट का नाम लिखना है और जिप कोड जो लिखा हुआ वो आपका पिन कोड हुआ, वो पिन कोड यहाँ आपको मेंशन करना है। इसके साथ साथ ये जो बॉक्स बना हुआ है इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर देना है स्टडी कोड के साथ। इसके साथ साथ ये जो दिया हुआ आपका योर ईमेल, तो यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी देना है, वो ईमेल आईडी जो आपका एक्टिव है। बस ये हो गया आपका हल्का सा इंट्रोडक्शन आपके बारे में। और उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ देख सकते हैं कि अप्लाइंग एचआर नेम, जिस कंपनी में आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ का एक एचआर होता है, तो उस एचआर का यहाँ पर नाम लिख दीजिएगा। ये पूरा हटा के उस एचआर का यहाँ नाम हो जाएगा और फिर इसको ऐसे ही छोड़ दीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर आपका यहाँ पर अप्लाइंग कंपनी नेम, जो कंपनी में आप अप्लाई कर रहे हैं उसका फिर यहाँ पर नाम दे दीजिएगा कंपनी का। और फिर उसके बाद कंपनी का यहाँ पर शॉर्ट एड्रेस मेंशन कर दीजिएगा। ये हो गया आपका ये पार्ट। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइएगा और अगर मैं आपको बता दूं कि अगर वो जो एचआर है वो अगर लेडीज़ है तो वहाँ पर उसके लिए एम एस यूज़ कर लीजिएगा, और अगर वो जेंट्स है तो उसके लिए एम आर यूज़ कर लीजिएगा। दोनों में से कोई एक यूज़ होगा तो किसी एक को डिलीट कर दीजिएगा, सिर्फ एक ही यहाँ पर रहेगा। और ये जो ब्रैकेट देख रहे हैं ब्रैकेट को भी आप हटा दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एच आर फर्स्ट नेम यहाँ पर लिखा हुआ, मतलब एच आर का जो नाम होगा उसका पहला लेटर, मतलब पहला वर्ड जो होगा, जैसे मान लीजिए मिस्टर, जैसे मान लीजिए रोहन कुमार, तो रोहन सिर्फ यहाँ पर लिखिएगा, ठीक है, कुमार नहीं लिखिएगा। यहाँ पर रोहन लिखिएगा और यहाँ पर कुमार लिखिएगा, ऐसे करके फिर यहाँ पर यहाँ पर कॉमा दे दीजिएगा। ये हो गया आपका हल्का सा इंट्रोडक्शन और कैसे हम लोग मतलब शुरुआत करते हैं एक Cover Letter को, वो वहाँ पर हमने मेंशन कर दिया। इसके बाद नीचे आइए, देखिए यहाँ पर योर नेम जहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको अपना नेम लिख देना है इस ब्रैकेट को हटाकर, ठीक है, और आपका फुल नेम लिख देना है। फिर उसके बाद यहाँ पर जो ब्रैकेट लिखा हुआ पोजीशन, मतलब आप जिस पोजीशन में काम कर रहे हैं अभी जिस कंपनी में, उस आ, मतलब जिस पोजीशन के आप अप्लाई कीजिएगा और जिस कंपनी में जिस पोजीशन के आप अप्लाई करें उस पोजीशन का नाम यहाँ पर लिख दीजिएगा, ठीक है।
और फिर उसके बाद फिर आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आके देख सकते हैं कि यहाँ पर और आपको कुछ भरना नहीं है। फिर आपको नेक्स्ट पैराग्राफ में जो इंसर्ट योर पॉजिटिव ट्रेट लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको अपना क्वालिटी बताना है। किसी एक क्वालिटी को दे दीजिएगा कि you are a hard worker और या आप पैशनेट है या आप ऑनेस्ट है, इस तरीके से आप एक दो चार तो वर्ड यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डिग्री बोलना है कि डिग्री आपको डालना है, तो यहाँ पर अपना डिग्री बता दीजिएगा कितना आप एजुकेशन पढ़े हैं, ये यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा। ये जो ब्रैकेट का दिया हुआ है निशान, ब्रैकेट पूरा हटा दीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद फिर नीचे आपको बोला हुआ है इंसर्ट पॉजिटिव ट्रेट, जो आप ऊपर में एक दीजिएगा, जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर हार्ड वर्किंग लिखे हैं ऊपर में, तो नीचे में आप दे दीजिएगा कि यू आर ऑनेस्ट मैन, मतलब यहाँ पर ऑनेस्ट लिख दीजिएगा, ठीक है। तो ऐसे करके आपको दो तीन आपको मतलब ये जो आपका ट्रेड मतलब आपको खूबियाँ बयान करना है, यहाँ पर एक करना है कि यहाँ पे करना है। इसके बाद फिर यहाँ पर बोला insert one two three soft skill, मतलब आपको तीन दो तीन ऐसे कौन से स्किल है जो आते हैं, तो यहाँ पर आप मेंशन कर दीजिएगा एक दो तीन अपने स्किल जो आपको आता है इस लाइन में जो आपका स्किल है उसमें आपको मतलब जो एक्सपीरियंस है उसको उस स्किल्स को यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पे आप जो पोजीशन मेंशन कीजिएगा कि जिस पोजीशन में आप अप्लाई कर रहे हैं जिस कंपनी में, वो पोजीशन यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। बस ये आपका यहाँ तक रेडी हो गया। उसके बाद यहाँ पर कुछ करना नहीं है। यहाँ पर जहाँ पर फ़ोन लिखा हुआ है, ठीक है, वहाँ पर आप आपको अपना फ़ोन नंबर दे देना है, ठीक है, और यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी दे देना है, ठीक है। और बस यही आपको एडिट करना है इसमें, और ऐसा कुछ नहीं है। नीचे जहाँ पर योर फुल नेम लिखा हुआ है यहाँ पर आपको अपना फुल नेम मेंशन कर देना है बस। इसके बाद ये आपका Cover Letter रेडी हो जाएगा और इसको आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी आ, मतलब इटालियन फॉर मतलब जो जॉब में अप्लाई करने के लिए आप इसको आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हो गया इसका फॉर्मेट। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि जब आपका ये जो फॉर्मेट आप रेडी कर लीजिएगा तो इसको एक और काम कीजिएगा कि इसको पूरा कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है। और कॉपी करने के बाद आप एक काम कर सकते हैं कि इसको भी आप इटालियन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपका एक अलग इंप्रेशन गिरेगा जब एम्प्लॉयर के पास आप अपना सीवी को भेजिएगा। तो कैसे कन्वर्ट कीजिएगा उसके लिए मैं आपको ये भी बता देता हूँ। आप इस इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। जब इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आप इस पेज पर आ जाइएगा, ठीक है। इस पेज पे आने के बाद यहाँ पे आपको कुछ करना नहीं है, इंग्लिश जो लिखा हुआ डिटेक्ट, यहाँ पर जो है ना जो इटालियन ऑलरेडी लिखा हुआ है यहाँ पर आपको क्लिक करके जो एरो दिख रहा है यहाँ पर आपको इटालियन सेलेक्ट कर लेना पड़ेगा। और जब आप इटालियन सेलेक्ट कर लीजिएगा उसके बाद फिर जो आपने जो कॉपी करके यहाँ से लाया हुआ है ये जो आप मैटर, उसके बाद इस मैटर को यहाँ पर आप पेस्ट कर दीजिए, जैसा कि मैंने पेस्ट कर दिया है अभी, ठीक है। और जब पेस्ट कर दीजिएगा तो ये ऑलरेडी मतलब ऑटोमेटिक जो आप कंटेंट लिखे हैं वो इटालियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट होकर यहाँ पर आ जाएगा। अभी मेरा शो नहीं कर रहा बिकॉज मैंने नेट अपना ऑफ करके रखा है, कुछ देर पहले शो कर रहा था, तो जब मैंने आप लोगों को ये सब दिखाया तो ये मतलब यहाँ से ये इरेज हो गया। तो जब ये आपका यहाँ पर ये फॉर्मेट में आ जाएगा इटालियन में तो वो आपका रेडी हो जाएगा। आप इसको यूज़ कर सकते हैं और यूज़ करके एक नया फॉर्मेट बना सकते हैं इटालियन लैंग्वेज में। तो बस कुछ करना नहीं होगा, यहाँ पर आपको कॉपी करना होगा और कॉपी करने के बाद एक और वर्ड फाइल खोल लीजिएगा और वर्ड फाइल खोलने के बाद यहाँ पर आके उसको फेस पेस्ट कर लीजिएगा।
उसके बाद जिस तरीके से मैंने अभी इसको पेस्ट करके दिखा दिया आपको, बस पेस्ट कर दीजिएगा और यहाँ पर उसको लिख दीजिएगा फाइल नेम की, मतलब जो आपका Cover Letter in Italian language. तो ये दोनों जो फॉर्मेट आपका रेडी हो जाएगा, एक इंग्लिश में होगा और एक इटालियन लैंग्वेज में होगा। ये दोनों को आप अटैच कीजिएगा अपने दोनों सीवी के साथ, मतलब जो इंग्लिश सीवी और इटालियन सीवी के साथ, मतलब चार आप सीवी, मतलब दो सीवी और दो Cover Letter आप सेंड कीजिएगा इटली का जो सीजनल वर्क वीज़ा के लिए अप्लाई कीजिएगा। तो इससे ये बेनिफिट होगा कि आपका एक अलग सा इंप्रेशन गिरेगा और एम्प्लॉयर को ये लगेगा कि मतलब आप सीरियसली इसमें इंटरेस्टेड है और कहीं ना कहीं वो आपका एक अलग सा मतलब पहचान बनेगा और आपको जॉब जल्द से जल्द मिलाने में वो आपकी काफ़ी मदद भी करेगा। तो इसका भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जब आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आप इस पेज पर डायरेक्टली आ जाइएगा और आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा। बस थोड़ा सा सेटिंग जो मैंने बताया वो कर लीजिएगा, उसके बाद आपको कुछ करना नहीं होगा। तो ये तो हो गया कि आप कैसे इसको डाउनलोड, मतलब कैसे आप अपना Cover Letter को रेडी कीजिएगा और कैसे आ, मतलब उसको ट्रांसलेट कीजिएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपना एक मेल, मतलब जो रेडी करके मेल आप जो अप्लाई कीजिए, जैसे आपका आपके जैसे मान लीजिए आपको एम्प्लॉयर का ईमेल आईडी मिल गया है, अब एम्प्लॉयर को आपको अपना सीवी और Cover Letter मेल करना है, तो किस तरीके से आप अपना सीवी और Cover Letter को मेल कीजिएगा, क्या फॉर्मेट होना चाहिए, मतलब क्या उसमें लिखिएगा, वो मैं आपको बताता हूँ। और उसके लिए मैं ऊपर लेके चलता हूँ आपको और दिखाता हूँ कि यहाँ पर मैंने कुछ आप लोगों के लिए ऑलरेडी लिख कर रखा है टेक्स्ट। जैसा कि आप देख सकते हैं कि email email body part in English language, in the English language, English language के लिए ये बॉडी पार्ट है और इटालियन लैंग्वेज में ये बॉडी पार्ट है। बस ये दोनों बॉडी पार्ट को आपको आ, मतलब यहाँ से कॉपी कर लेना है, ठीक है। और कॉपी करने के बाद इसको कैसे लिखना है, किस फॉर्मेट में लिखना है, मैं आपको चल के दिखा देता हूँ ईमेल में। इंग्लिश वाला भी कॉपी कर लीजिएगा और ये इटालियन वाला इसको भी आप यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लीजिएगा, यहाँ से यहाँ तक आप कॉपी कर लीजिएगा और इंग्लिश वालों को भी यहाँ से आप यहाँ तक कॉपी कर लीजिएगा। उसके बाद फिर आपको अपना ईमेल खोलना है, जिस ईमेल मतलब जिस ईमेल से आप अपना सेंड कीजिएगा एम्प्लॉयर को। और ईमेल खोलने के बाद आप जैसा कि देख सकते हैं स्क्रीन पर अभी सबसे टॉप में लिखिएगा, जहां पर आपको सब्जेक्ट पूछा हुआ वहां पर लिखिएगा applying for the post of, ये जो ब्रैकेट मैंने दिया और कैपिटल में लिखा है, यहाँ पर आप अपना पोस्ट का नाम लिख दिया जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद फिर नीचे यहाँ पर हेलो रहेगा और उसके बाद फिर नीचे एचआर का नाम रहेगा, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ से आपका मैटर शुरू हुआ। ये मैटर आप यहीं से जो कॉपी करके लेकर आइएगा, ये जो मैटर है यही मैटर यहाँ पर है, यहाँ से लेकर और यहाँ तक पूरा वही मैटर है, ठीक है। और जैसा कि आप अभी देख सकते हैं, मिला भी लीजिएगा, इसको मैच कर लीजिएगा, यही मैटर ये इंग्लिश में है और ये इटालियन लैंग्वेज में है। कुछ नहीं करना है यहाँ पर, सिर्फ यहाँ पर जहाँ जहाँ ब्रैकेट है उसको हटाना है। यहाँ पर जहाँ योर फुल नेम लिखा हुआ है यहाँ पर आपको अपना फुल नेम लिख लेना है। और जहाँ पर आपका योर करंट पोजीशन लिखा हुआ है यहाँ पर आपको जो जिस कंपनी में आप करंट पोजीशन में काम कर रहे हैं, जिस पोस्ट में काम कर रहे हैं, उसको यहाँ मेंशन कर देना है। इसके साथ साथ आपको अपना कंपनी का नेम यहाँ मेंशन करना है, ठीक है।
उसके अलावा आप कितना दिन से आ, इस कंपनी में कर रहे हैं, चाहे आपके पास कितना साल का एक्सपीरियंस है, यहाँ पर साल मेंशन कर देना है, दो साल, तीन साल, चार साल, यहाँ पर साल मेंशन कर देना है, ठीक है। बस इसमें और कुछ नहीं करना है। सेम चीज़ इसमें भी रिपीट करना है, बिकॉज इसी पार्ट को मैंने कन्वर्ट किया है इटालियन लैंग्वेज में, तो बस सेम चीज़ को यहाँ पर भी आपको एडिट करना है। यहाँ पर योर नेम की जगह पर आपको अपना अपना नेम लिख देना है योर फुल नेम में, और यहाँ पर करंट पोजीशन में आपको अपना करंट पोजीशन लिखना है और आपको करंट कंपनी का नाम लिखना है और कितना साल का आपका पास एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर मेंशन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर कुछ और आपको कुछ करना नहीं है। यहाँ पर जहाँ पर योर फुल नेम लिखा हुआ है यहाँ पर हटा के आपको अपना फुल नेम लिख लेना है, ठीक है। उसके बाद आप जो सीवी और Cover Letter रेडी करके रखे रहेंगे, मतलब सीवी जो आप इंग्लिश लैंग्वेज में और इटालियन लैंग्वेज में जो सीवी रेडी करके रखेंगे उसको आप अटैच करेंगे यहाँ से, ठीक है। और आप अपना Cover Letter मतलब जो इंग्लिश लैंग्वेज में और इटालियन लैंग्वेज में जो रेडी करके रखेंगे उसको भी अटैच करेंगे, वो भी यहाँ पर अटैच करेंगे। ये चार तो मतलब जो आपका डॉक्यूमेंट है उसको अटैच करने के बाद आप यहाँ पर एम्प्लॉयर का ईमेल आईडी डालेंगे और उसको सेंड कर देंगे। ये हुआ प्रॉपर तरीका अप्लाई करने के लिए किसी भी जॉब के लिए। और आपका सीवी और आपका एप्लीकेशन एक पहचान छोड़े एम्प्लॉयर के पास जो आपको मतलब हायर करने में काफ़ी इंटरेस्टेड हो जाए। तो बस मैंने आज के वीडियो में यही बताया कि कैसे इसको करना है। ये सब आप इसको सही से देख लें ए टू जेड यहाँ पर जैसे मैंने लिखा हुआ है। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो वीडियो को पॉज करके ईजिली यहाँ पर ये सब चीज़ों को देख लें और इसी फॉर्मेट में ट्राई करें सेंड करने के लिए, डेफिनेटली आपका काम बन जाएगा। तो बस मैं इस सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, यहाँ पर क्लिक करके आप आ, इन वीडियो पे आ जाइए, मतलब इस लिंक पे आ जाइएगा और यहाँ से आप अपना काम कर सकते हैं, ठीक है। तो बस आज का हमारा वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर था और मैं नेक्स्ट कोशिश करूँगा कि कुछ और डिफरेंट वीडियोज़ लेकर आऊँ और आप लोगों को हेल्प करूँ और बताऊँ। तो आप लोगों को भी सपोर्ट की, आप लोगों को भी मतलब रिक्वेस्ट है कि आप हमें सपोर्ट करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोग इसे ज़्यादा से ज़्यादा इसका फ़ायदा उठा सके और इसका बेनिफिट हमें भी मिले। तो बस हमारा वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। कैसे लगा आपको ये वीडियो लाइक और शेयर करके ज़रूर बताइएगा और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।